रब्बा ने तुझको बनाने में कर दी है हुस्न की खाली तिजोरियाँ।
ओके दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को सिखाऊंगा कुछ इस प्रकार का आपको एक हैप्पी एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो किस तरह से क्रिएट करना है। दोस्तों इस तरह का एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करने के लिए आपको दोस्तों काइनमास्टर ऐप का जरूरत पड़ेगा। और दोस्तों इस तरह का जो एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो है आप किसी के भी पिक्चर से बना सकते हो। और अगर आप लोग चाहते हो कुछ इस प्रकार का हैप्पी एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करना खुद से, तो इस वीडियो का आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखते रहो। अगर आप लोग चाहते हो मेरे से अगर कोई भी video editing क्रिएट करवाना तो प्लीज़ मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर जरूर मैसेज करना, नहीं तो आप लोग इस नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो आपको काइनमास्टर ऐप को सबसे पहले ओपन करना है। दोस्तों आप लोग काइनमास्टर ऐप जैसे ओपन करोगे आपका काइनमास्टर का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है थ्री इस टू फोर और आपको नीचे क्रिएट में क्लिक करके आपको दोस्तों यहाँ पर एक बार बैक आ जाना है। आपको मिल जाएगा लेफ्ट साइड की मिडिल में सेटिंग ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करके नीचे एडिटिंग में आना है। आपको डिफॉल्ट फोटो ड्यूरेशन को दोस्तों फोर सेकेंड पर रखना है और यहाँ पर दोस्तों आपको फोटो डिस्प्ले मोड को कर लेना है फुल स्क्रीन। नेक्स्ट आपको बैक आ जाने के बाद आपको यहाँ पर मीडिया ऑप्शन पर जाकर आपको दस से बारह फोटो ऐड करना है थर्टी सेकेंड वीडियो के लिए। फोटो को ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। अगर फोटो ऐड करने के बाद अगर आपका फोटो का साइज़ दोस्तों मान लो इस प्रकार से फ्रेम से आ रहा है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे आपको फोटो में यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पर मिल जाएगा पेन एंड जूम का ऑप्शन। यहाँ पर आपको क्लिक करके आपको दो उंगली से इस प्रकार से फोटो को आपको जूम करना है। जूम करने के बाद आपको साइड में जो डबल लाइन है इसमें आपको क्लिक करके फ़ोटो को एडजस्ट कर लेना है। इसी तरह से आपको वीडियो के एंड तक कर लेना है, जो कि मैं पहले से ही कर चुका हूँ। नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको दोस्तों माइनस का आइकन जो आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करना है। सिंपली से आपको जिपर वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर आकर आपको सबसे पहले प्लस मतलब माइनस वाला आइकन में आपको सिलेक्ट करना है दोस्तों जीरो एट को और नेक्स्ट आपको सिलेक्ट करना है जीरो सेवन को। नेक्स्ट आपको दोस्तों माइनस का आइकन में क्लिक करना है और जिपर ट्रांजैक्शन इफेक्ट में जाकर आपको इस बार एट वन से लेकर दोस्तों एट तक आपको ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको दोस्तों ऐड करना है। तो मैं फटाफट से वीडियो के एंड तक ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आप सभी को दिखाता हूँ। वीडियो के एंड तक जिपर वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर आपको फर्स्ट फोटो का लेंथ आपको थोड़ा कमाना है और कमा लेने के बाद एंड पोजीशन का जो फोटो है इसका लेंथ आपको करीब थर्टी सेकेंड के आसपास रखने के बाद इसको आपको फोटो में क्लिक करके सीजर वाला ऑप्शन में जाना है और राइट साइड ट्रिम करना है। नेक्स्ट इस एरो में जाकर आपको वीडियो को सेव करना है। दोस्तों वीडियो को सेव करने से पहले आपको यहाँ पर ten eighty P sixty P select करना है और इसको ब्राइट जो है आपको दोस्तों करीब एट एम बी पी एस के करीब रखने के बाद नीचे आपको वीडियो को सेव करना है, जो कि ये वाला वीडियो मैं पहले से ही सेव कर चुका हूँ। तो दोस्तों आपको वीडियो को सेव कर लेने के बाद पूरा बैक आ जाना है और इस प्रोजेक्ट को थोड़ा बगल में थ्री डॉट मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करके आपको डुप्लीकेट में जाना है और आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है सिक्सटीन इस टू नाइन और नेक्स्ट आपको इस डुप्लीकेट में क्लिक करके आपको दोस्तों ऊपर वाला प्रोजेक्ट को ओपन करना है और इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा।
तो सबसे पहले आपको यहाँ पर फोटो में क्लिक करके पेन एंड जूम के ऑप्शन पर जाना है और इस तरह से आपको फोटो को जूम करना है जैसे आपने फर्स्ट वीडियो में किया था। तो इसी प्रकार से आपको वीडियो के एंड तक सभी फोटो को आपको इस प्रकार से जूम करके एडजस्ट कर लेना है। तो मैं फटाफट से वीडियो के एंड तक कर लेता हूँ। वीडियो के एंड तक सभी फोटो को आपको एडजस्ट करने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर आपको दोस्तों यहाँ पर जिपर वाला जो ट्रांजैक्शन इफेक्ट है आपको दोस्तों इसको चेंज करके आपको क्लासिक ट्रांजैक्शन पर जाकर मिनी सर्कल वाला आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। दोस्तों मिनी सर्कल वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको काइनमास्टर में फ्री में ही मिल जाएगा। और दोस्तों जिपर वाला जो ट्रांजैक्शन इफेक्ट है दोस्तों ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको ए होम वाला आइकन में आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसी प्रोसेस से आपको वीडियो के एंड तक दोस्तों आपको जिपर वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को चेंज करके मिनी सर्कल वाला को आपको सिलेक्ट करना है। दोस्तों मिनी सर्कल वाला वीडियो के एंड तक आपको ऐड करने के बाद वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर इस प्रकार से आपको विग्नेट को ऑन करना है, ठीक है। जितना फोटो है दोस्तों आपने ऐड किया है सभी फोटो में क्लिक करके वीडियो के एंड तक सभी फोटो का विग्नेट को ऑन करना है। फिर आपको लेयर ऑप्शन पर जाकर आपको यहाँ पर मिलेगा मीडिया ऑप्शन और मीडिया ऑप्शन पर जाकर यहाँ पर आपको टेम्पलेट वीडियो को लेना है। टेम्पलेट वीडियो को लेने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा स्प्लिट स्क्रीन, इसको कर लेना है सिंपली से फिल स्क्रीन। और एक बार आपको बैक आ जाने के बाद आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन पर जाकर आपको कर लेना है स्क्रीन। स्क्रीन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको लेयर ऑप्शन पर जाकर आपको सिलेक्ट करना है इफेक्ट ऑप्शन और आपको बेसिक इफेक्ट में आकर ब्लर वाला इफेक्ट को लेना है। और इस प्रकार से दोस्तों वीडियो के चारों ओर ब्लर करना है और आपको सेटिंग ऑप्शन पर जाकर आपको थ्री कर लेना है, ठीक है। टू के जगह पर थ्री करना है और ब्लर का जो लेंथ है इस प्रकार से आपको वीडियो के एंड तक आपको ले चले जाना है, जितना दूर तक दोस्तों वीडियो है, ठीक है। इतना दूर कर लेने के बाद आपको ऊपर इस थ्री डॉट में क्लिक करके आपको इसको सेंड टू बैक कर लेना है, तो ब्लर अंदर में आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको कर लेने के बाद फिर से लेयर ऑप्शन में क्लिक करके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके इस बार आपको सेलेक्ट करना है एक्सपोर्ट वाला वीडियो को। दोस्तों एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेने के बाद इस प्रकार से थोड़ा आपको रोटेट करना है और रोटेट करने के बाद यहाँ पर आपको जो फ्रेम दिखने को मिल रहा है दोस्तों इस फ्रेम के ऊपर आपको सही से एडजस्ट करके दोस्तों ये वाला आपको वीडियो को आपको अच्छी तरीके से बैठना पड़ेगा, ठीक है। जितना दूर तक दोस्तों बॉर्डर का ले मतलब बॉर्डर का जो यहाँ पर लाइन है उत, उतना दूर तक दोस्तों इस फोटो को मतलब इस वीडियो को भी आपको इस तरह से जूम करना है, ठीक है। और जूम कर लेने के बाद ऊपर इस थ्री डॉट में क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड में क्लिक करना है और आपको क्या करना है, आपको नीचे क्रॉपिंग ऑप्शन पर जाके इसका साइड थोड़ा क्रॉप करना है और इस प्रकार से आपको थोड़ा स्लाइड करते हुए राइट साइड ले चले जाना है, लेफ्ट साइड, ठीक है। और नेक्स्ट आपको यहाँ पर दो फ्रेम में फोटो एडजस्ट करना है, तो फोटो लेने के लिए लेयर ऑप्शन पर जाकर मीडिया ऑप्शन पर आना है और कोई भी एक फ़ोटो को लेना है। फोटो को लेने के बाद आपको क्रॉपिंग ऑप्शन पर जाकर मार्क्स ऑन करना है और शेप्स में जाके आपको हार्ड वाला शेप्स को लेना है। और दोस्तों इस तरह से आपको थोड़ा ऊपर कर लेना है, ठीक है। इस तरह से हार्ड को थोड़ा एडजस्ट कर लेना है और फोटो को दोस्तों मिडिल में बैठाने के बाद इसका साइज थोड़ा कमाना है। और यहाँ पर दोस्तों जो आपको फ्रेम देखने को मिल रहा है इस फ्रेम के ऊपर आपको सही से एडजस्ट करके ये वाला फोटो को बैठाना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको इतना दूर इतना ही रहने देना है और इस फोटो का लेंथ इस प्रकार से आपको वीडियो के एंड तक आपको ले चले जाना है। तो इसी प्रोसेस से आपको क्या करना है, साइड में जो हार्ड है इसमें भी फोटो को एडजस्ट कर लेना है।
तो यहाँ पर आपको दोनों फोटो को अच्छे से एडजस्ट करने के बाद वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर लेयर ऑप्शन पर जाकर स्टिकर में आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एक बैलून वाला स्टिकर को आपको ले लेना है। लेने के बाद दोस्तों इसका जूम थोड़ा छोटा करके आपको दोस्तों इस जगह पर बैठाने के बाद आपको थोड़ा एडजस्ट करके आपको इस बैलून का जो लेंथ है स्टार्टिंग पोजीशन से लेकर आपको एंड पोजीशन तक इसको ले चले जाना है, ठीक है। और एंड पोजीशन तक ले जाने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन पर आना है और एक बार आपको वीडियो को प्ले करके दोस्तों देखना है आपका वीडियो किस तरह से एडिटिंग हुआ है। अगर दोस्तों मेरे तरह एडिटिंग क्रिएट करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है आपको तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ।